Hello friends, Pragya's kitchen में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज Pragya's kitchen कम सामान कम दाम में फिर से एक रेसिपी लेके आए और गर्मियाँ आते से ही सबको ठंडा ठंडा आइसक्रीम शेक और जूस चाहिए, तो आज हम ठंडी ठंडी किफ़ायती दाम में इजी पुडिंग लेके आए। उसके लिए मात्र दो अपने को ब्रेड की स्लाइस चाहिए, वो नहीं है तो उसका ऑल्टरनेट मैं आगे बताऊंगी, तो आप हमारे साथ अंत तक जुड़े रहें। इसको सेट करने के लिए मेरे पास इस तरीके का ये बिस्किट का खाली हुआ था ये बॉक्स, तो वो ले रही हूँ। उसी के शेप के हिसाब से मैं ये ब्रेड की स्लाइस स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ। आपके पास जिसमें आप सेट करते हैं उसी हिसाब से ब्रेड को कट कर ले। और मैंने देख सकते हैं इस तरीके से ब्रेड को कट कर ले। इसको रोस्ट करना है मेरे को, तो मैंने साइड बाय साइड पैन भी गरम करने रख दिया है। ब्रेड को रोस्ट करने के लिए मैं यहाँ पर बटर ले रही हूँ, homemade है, आपके पास घी है या ऑयल है, किसी में भी आप रोस्ट कर सकते हैं, बट नॉन स्मेल वाला ऑयल लें और घी आप ले सकते हैं। इसको लो फ्लेम पे अपने को रोस्ट करना है। ये पुडिंग खाने में तो टेस्टी बनेगी ही, बट बनाने में इजी है और दाम में बिल्कुल सस्ती है, क्योंकि दो ब्रेड की स्लाइस आपके पास नहीं है तो घर में कोई भी बिस्किट तो सबके मिल ही जाते हैं, तो कोई भी फ्लेवर के चॉकलेट या नॉर्मल वाले आप बिस्किट ले सकते हैं। मैरीगोल्ड है तो वो ले लें। तो देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। इनको अपन ठंडा करेंगे। ठंडा होने पर ही आप पुडिंग तैयार करें। इसको एक प्लेट में अपन निकाल लेते हैं। गैस की फ्लेम ऑफ कर दी और ये मैंने इनको एक प्लेट में निकाल लिया है। ये ठंडा होते हैं तब तक दूसरी तैयारी कर लेते हैं अपन। ये मैंने एक टीस्पून जितना gond katira भिगोया था और एक घंटे पहले भिगो दिया। इस तरीके से देख सकते हैं जेली जेली हो चुका है। ये मेरे पास ऐसे साबुत वाला था और जो इसका मैंने पाउडर तैयार किया था, ये देख सकते हैं। इस तरीके से मैंने इसका ये पाउडर तैयार कर लिया और इतना ही मैंने भिगोया था नॉर्मल वाटर में और एक घंटे बाद इस तरीके से जेली जैसे हो जाता है और इसमें लगेगी ये रबड़ी। मैंने आधा लीटर दूध लिया, हाई फ्लेम पे इसको कुक किया, कुछ भी मैंने ऐड नहीं करा, बस इसके अंदर मैंने तीन टेबल स्पून जितना कंडेंस मिल्क ऐड करके और वन एट टी स्पून इलायची पाउडर डाल के ये रबड़ी तैयार कर ली। इसकी रेसिपी हमारे चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है। और ये है homemade चेरी जो कि मैंने पपीते से तैयार करी है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। और ब्रेड ठंडे हो चुके हैं, बॉक्स में सेट कर लेते हैं। पहले मैंने ये ब्रेड रखा और फिर जो रबड़ी तैयार है वो डाली मैंने।
इसी के साथ अब अपने को हेल्दी वाली पुडिंग तैयार करनी है तो ये सोक किया हुआ gond katira डालें। ये बिल्कुल टेस्टलेस होता है बट इसके बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट ये जो चेरी है वो डाल देते थोड़ी, तो अगर आप चेरी पसंद नहीं करते हैं तो नट्स ऐड कर सकते हैं या चोको चिप्स ऐड कर सकते हैं। सेम प्रोसेस से अपन फिर से ब्रेड, रबड़ी और gond katira और चेरी लगाएंगे। इस तरीके से मैंने दो लेयर वाली तैयार करी है। आपको जितनी पसंद है उस हिसाब से आप कर सकते हैं। मेरे पास ये बॉक्स थोड़ा छोटा है, इस हिसाब से मैंने ये दो लेयरिंग वाली ही पुडिंग तैयार करी है। gond katira के बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा, आप ज़रूर से सर्च करके देखिए। मेरे चैनल पर इसकी बहुत सी रेसिपीज़ हैं, आप चैनल पर विजिट करेंगे तो आपको बहुत सी अमेजिंग रेसिपीज़ देखने को मिलेगी। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। और देख सकते हैं ये अपनी पुडिंग सेट होने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसको एक घंटे फ्रीज़ में रख देते हैं, फ्रीज़र में नहीं रखना है। एक घंटे बाद ये अपनी पुडिंग खाने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बहुत ही यमी लग रही है। और यकीन मानिए आपने ब्रेड की रबड़ी तो बहुत बार खाई होगी, बट ब्रेड प्लस रबड़ी और कातीरा बहुत ही यमी बनी है। बच्चों को आप बिंदास दे सकते हो क्योंकि अपने इसको हेल्दी बनाया है। और आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आई तो लाइक और शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती है। और सब्सक्राइब के पास में रही हुई घंटी को आप ज़रूर से प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thanks for watching.